हेलो फ्रेंड्स, आज है 12 नवंबर। तो आज हम आंवला नवमी पर आंवले के पेड़ की पूजा के लिए जा रहे हैं। तो यह वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, हमारे घर के पास ही कई सारे पेड़ हैं आंवले की, तो वहीं पर हम लोग जा रहे हैं पूजा के लिए। मैं आपको दिखाती हूँ हमने अपने आंवला नवमी पर कैसे पूजा की। तो ये देखिए कितना अच्छा दृश्य है। सामने घोड़े भी हैं, यहाँ पर घास बहुत है तो अलग-अलग जानवर आते रहते हैं। हम आंवले के पेड़ के पास आ चुके हैं। अब ये देखिए मैंने सिंदूर से आठ टिक्की लगाई है, आठ अठारह कितनी भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर आठ टिक्की सिंदूर से आंवले के वृक्ष को लगा दी हैं। आंवले के वृक्ष की पूजा करना इस दिन बहुत शुभ होता है। और देखिए ये मोली का धागा मैं लपेट रही हूँ, कितनी भी बार लपेट सकते हैं, तीन, पाँच, सात, एक सौ आठ। तो काफ़ी ऊंचा पेड़ है यहाँ पर और छोटे-छोटे आंवले भी लगे भी हुए हैं। बहुत सुंदर पेड़, चार पांच पेड़ हैं। सभी लोग आ रहे हैं बार-बार और पूजा कर रहे हैं। तो मैं इसके तीन राउंड ले लूँगी आंवले के वृक्ष के पूजा करते समय। थोड़ी यहाँ पर घास नुकीली है। देखिए कितना अच्छा लगता है कार्तिक मास में आंवले की पूजा करना, तो वैसे ही बहुत शुभ होता है। तो आंवला जहाँ पर भी आंवले का वृक्ष मिले वहाँ पर पूजा तो ज़रूर करनी चाहिए। तो ये देखिए अब मैंने ये मोली यहाँ पर बांध दी है आंवले के वृक्ष पर और हाथ जोड़ दिए हैं। अब हम दीपक जलाएंगे। ये आंवले मैं लेकर आई हूँ चढ़ाने के लिए, तो कुछ आंवले तो मैंने नीचे रख दिए हैं, कुछ यहाँ पर एक होल बना हुआ है यहाँ पर चढ़ा दिए हैं आंवले। पेड़ के अंदर ये होल है तो यहाँ पर मैंने चढ़ा दिए हैं। अब दीपक जलाएंगे, थोड़े से पैसे चढ़ा दी, दिए हैं मैंने। और ये मैं तीन दीपक लेके आई हूँ, तीनों में तीन सौ पैंसठ बत्तियाँ हैं। ये छोटे-छोटे दीपक थे तो तीनों को मिलाकर तीनों के अंदर मैंने तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाई हैं। तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाने का यही अर्थ होता है कि हम पूरा साल की, क्योंकि एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, तो हर रोज़ के नाम की एक बत्ती के हिसाब से तीन सौ पैंसठ बत्ती आज जलाना सबसे शुभ होता है। आंवले के पेड़ पर विष्णु जी और लक्ष्मी जी का वास होता है, तो कार्तिक मास में आंवले के नीचे दीपदान करना बहुत अधिक महत्व रखता है। तो यहाँ पर घास नीचे सूखी हुई है तो मैं एक पत्थर का टुकड़ा लेकर इसके ऊपर दीपक जला दूंगी।
ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, अच्छे से मेरे सारे दीपक जल जाएं। देखिए बहुत गर्म हो चुके हैं, तो मैं आराम से हाथ से उठा के ये तीनों दीपक, क्योंकि ओड नंबर में ही आज के दिन दीपक जलाए जाते हैं, तीन, पाँच, सात, ग्यारह कितने भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन सौ पैंसठ बत्ती लगाकर तीन दीपक लगाए हैं और भगवान जी से प्रार्थना की है। तो मित्रों, अगर आपको भी आंवला नवमी पर पूजा करने की है वीडियो अच्छी लगी है, सिंपल सी साधारण सी पूजा मैंने आंवला नवमी पर की और आपके साथ शेयर की। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। आंवला नवमी की कथा भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। Thank you for watching.